स्वागत है स्टूडेंट्स आपका हमारे चैनल पर। आज हम करने वाले हैं कक्षा नौ की उपचारात्मक शिक्षण कार्य पुस्तिका गणित का अगला कार्यपत्रक, जिसमें हम देखने वाले हैं एक साथ दो कार्यपत्रक चौबीस और पच्चीस एक ही वीडियो के अंदर। तो स्टूडेंट्स चलिए स्टार्ट करते हैं कार्यपत्रक नंबर चौबीस। और साथ ही स्टूडेंट्स मैं आपको बता दूं, अपने इंग्लिश की कार्य पुस्तिका पूरी कंप्लीट कर ली है। अगर आप नहीं देखी है तो उसकी लिंक आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएगी। प्लेलिस्ट में आपको पूरी किताब इंग्लिश की सॉल्व मिल जाएगी, या फिर आप हम आप कोई भी कार्यपत्रक सर्च करेंगे वह भी आप खोल पाएंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं कार्यपत्रक नंबर चौबीस, जिसमें दो चर वाले रैखिक समीकरणों को समझाया गया है स्टूडेंट्स। पहला देखिए, दो चर रैखिक समीकरण जो होता है उसका मानक रूप लिखना है स्टूडेंट। देखिए ऊपर लिखा हुआ है already, A x plus B y plus C बराबर जीरो। ये क्या होता है स्टूडेंट्स, दो चर वाले रैखिक समीकरण का मानक रूप होता है। अगला देखिए, समीकरण दे रखा है दो एक्स बराबर तीन वाई प्लस चार को A x plus B y plus C की बराबर जीरो के रूप में स्टूडेंट व्यक्त करना है। तो स्टूडेंट देखिए, दो एक्स इस तरफ है तो इन दोनों को आप इस तरफ ले आइए तो क्या हो जाएगा, दो एक्स तीन है, तीन वाई इधर आएगा माइनस का हो जाएगा, माइनस का तीन वाई प्लस का चार इधर आएगा तो माइनस का हो जाएगा, तो माइनस का चार वाई बराबर जीरो हो जाएगा स्टूडेंट्स। तो क्या हो गया मानक रूप हमारा, ये बन जाएगा दो एक्स माइनस तीन वाई माइनस चार बराबर जीरो। इसी प्रकार से स्टूडेंट तीसरा है, इसका भी हमें मानक रूप में लिखना है। तो चार एक्स बराबर माइनस पाँच वाई प्लस तीन है, तो माइनस पाँच वाई प्लस तीन को आप स्टूडेंट्स बाएं तरफ ले आइए तो क्या हो जाएगा स्टूडेंट्स, माइनस का प्लस हो जाएगा, प्लस का माइनस हो जाएगा, तो चार एक्स प्लस पाँच वाई माइनस तीन बराबर जीरो। प्रश्न नंबर चार देखिए स्टूडेंट, सात एक्स बराबर नौ है, इसको हमें मानक रूप में लिखना है और ए बी सी ए का मान ज्ञात करना है। तो स्टूडेंट देखिए, सात एक्स बराबर नौ है, नौ को इस तरफ लाएंगे क्या हो जाएगा, सात एक्स माइनस नौ बराबर जीरो। तो स्टूडेंट्स आप इससे कंपेयर करेंगे तो ए की वैल्यू क्या आ रही है, देखिए ए की जगह सात है तो सात ए बराबर सात हो जाएगा। इसमें देखिए y वाली कोई भी टर्म नहीं है, y वाली कोई भी संख्या नहीं है, तो b बराबर क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। अब c की जगह देखिए क्या है स्टूडेंट्स, माइनस नौ है, तो माइनस नौ हो जाएगा हमारा c। अगला है स्टूडेंट्स, दो एक्स बराबर सात को दो चर वाले रैखिक समीकरण के रूप में व्यक्त करना है, मतलब कि मानक रूप में लिखना है स्टूडेंट्स। सात को इधर ले आएंगे बाएं तरफ, क्या हो जाएगा, माइनस का हो जाएगा, तो दो एक्स माइनस सात बराबर जीरो हो जाएगा हमारा उत्तर। अगला देखिए, दो चर है एक्स वाई, एक्स वाई है, उनको रैखिक समीकरण का मानक रूप है A x plus B y plus C के कितने अधिकतम हल संभव हैं स्टूडेंट्स। अगर एक्स और वाई अगर रैखिक समीकरण में दे नहीं रखें तो स्टूडेंट्स ऐसे बहुत सारे हम बना सकते हैं, तो अनगिनत उत्तर हो जाएगा।
अब स्टूडेंट्स हम करेंगे कार्यपत्रक नंबर 25 इसी वीडियो के अंदर, जो भी हमारा विषय वस्तु होने वाला है दो चर वाले रेखिक समीकरण का। देखिए पहला प्रश्न स्टूडेंट्स, समीकरण x plus दो वाई बराबर छः है, उनको हमें चार अलग अलग हल ज्ञात करने हैं। मतलब कि हमें x का मान चार बार अलग अलग लेना होगा जब जाके स्टूडेंट्स हमारे y के मान चार अलग आएंगे। तो पहली बार हम क्या ले रहे हैं, x बराबर जीरो ले रहे हैं, उससे क्या आएगा स्टूडेंट्स, y बराबर तीन आ जाएगा। दूसरे में x बराबर दो लेंगे स्टूडेंट्स तो y बराबर दो आ जाएगा। तीसरे में x बराबर एक लेंगे तो y बराबर पाँच बट्टा दो आ जाएगा। और चौथे में x बराबर तीन लेंगे तो y बराबर तीन बट्टा दो आ जाएगा। स्टूडेंट्स आपको हल भी इसी प्रकार करना है, ठीक है। कुछ समझ में नहीं आता कमेंट के माध्यम से पूछ सकते हैं स्टूडेंट्स। अगला देखिए स्टूडेंट्स प्रश्न नंबर दो, निम्नलिखित हलों में कौन सा समीकरण x माइनस दो वाई बराबर चार के हल को दर्शाता है। तो स्टूडेंट्स देखिए, मतलब कि इन दोनों वैल्यू को रखने पर बराबर में चार आना चाहिए स्टूडेंट्स, ये हमारी शर्त है, देखिए ऊपर लिखी हुई है। तो पहले x की जगह अगर आप जीरो रखते हैं और y की जगह दो रखते हैं तो स्टूडेंट्स क्या हो रहा है, माइनस चार हो रहा है। तो माइनस चार बराबर चार नहीं होता है तो गलत हो गया। X बराबर दो रखते हैं, y बराबर जीरो रखते हैं तो दो बराबर चार हो जाएगा, तो अब ये भी गलत हो जाएगा। इधर देखिए x की जगह चार रखेंगे और y क्या है, जीरो है, तो माइनस दो गुना जीरो बराबर चार, ये जीरो जीरो ये जीरो हो जाएगा तो चार बराबर चार आ जाएगा, मतलब कि तीसरा हमारा ऑप्शन सही है स्टूडेंट्स, तीसरा ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला देखिए समीकरण दे रखा है तीन एक्स प्लस वाई बराबर के में x बराबर दो और y बराबर माइनस एक है, तो के का मान ज्ञात करें स्टूडेंट्स। तो स्टूडेंट देखिए x का मान दे रखा है हमें, तो तीन गुना दो हो जाएगा, y का मान दे रखा है माइनस एक, माइनस एक रखेंगे बराबर छः है, बराबर क्या हो जाएगा के। तो स्टूडेंट के निकालना है हमें, तो के बराबर हो जाएगा ये, तो देखिए ये छः हो गया, ये माइनस एक है, तो छः माइनस एक क्या हो जाएगा, पाँच हो जाएगा। अगला देखिए समीकरण दे रखा है x प्लस दो वाई बराबर तीन, उसके हलों की सारणी बनानी है। पहले हम इसमें एक रखा x का मान, तो y क्या आ जाएगा स्टूडेंट्स, ये एक है, एक इधर जाएगा, तो तीन माइनस एक बराबर दो, और दो वाई बराबर दो हो गया, y बराबर क्या हो गया, दो बटा दो मतलब कि एक, तो ये भी एक आ गया। इसी प्रकार से स्टूडेंट्स x बराबर दो रखा, दो वाई बराबर क्या हो जाएगा, x को इधर भेज दीजिए, तो तीन माइनस दो मतलब कि एक आ जाएगा, y बराबर एक बटा दो हो जाएगा, ये दो नीचे चला जाएगा। इसी प्रकार माइनस एक रखेंगे तो दो आ जाएगा और जीरो रखेंगे तो तीन बटा दो आ जाएगा। अगला देखिए स्टूडेंट्स का हमारा प्रश्न नंबर पाँच, जिसमें दो समीकरण दिए गए हैं और दोनों के हमें दो दो हल लिखने हैं स्टूडेंट्स। तो देखिए चार एक्स प्लस तीन वाई बराबर बारह का पहले देखेंगे स्टूडेंट्स, इसके दो हल। एक में हम रखेंगे एक्स बराबर जीरो और एक बार रखेंगे एक्स प्लस एक्स, एक्स की, एक्स का जो मान है उसको एक रखेंगे, प्लस का एक स्टूडेंट्स। तो देखिए एक्स का मान जीरो रखने पर क्या हुआ, चार गुना जीरो करेंगे जीरो हो जाएगा, तीन गुना वाई मतलब कि तीन गुना वाई बराबर बारह हो जाएगा। तो वाई बराबर क्या हो जाएगा, बारह बटा तीन मतलब कि चार। तो क्या हमारा पॉइंट्स बने हमारे दो हल क्या बने, जीरो और चार। इसी प्रकार एक रखने पर क्या हो जाएगा, चार गुना एक मतलब कि चार और तीन प्लस तीन वाई बराबर बारह। चार इधर जाएगा तो माइनस का हो जाएगा, तो चार में से बारह में से चार जाएंगे आठ बच जाएंगे, तो तीन वाई बराबर आठ हो जाएगा, वाई बराबर आठ बटा तीन हो जाएगा। अगला देखिए दूसरा प्रश्न है दो एक्स प्लस पाँच वाई बराबर जीरो। तो स्टूडेंट देखिए एक्स बराबर जीरो रखने पर क्या हो जाएगा, वाई का मान जीरो हो जाएगा, क्योंकि दो वाई बराबर जीरो हो जाएगा। जीरो में किसी भी संख्या का भाग लगाएंगे तो जीरो हो जाएगा, तो जीरो कॉमा जीरो हो जाएगा। और एक्स का मान एक रखने पर स्टूडेंट्स देखिए एक रखा, ये क्या बन जाएगा दो, दो प्लस पाँच वाई बराबर जीरो, तो पाँच वाई बराबर माइनस दो और वाई बराबर माइनस का दो बटा पाँच। तो एक रखने पर क्या हो जाएगा, एक कॉमा माइनस का दो बटा पाँच। तो स्टूडेंट्स ये था हमारा पूरा सॉल्यूशन कार्यपत्रक चौबीस और पच्चीस का। अगर आपको पूरा समझ में आया हो तो लाइक शेयर ज़रूर करें स्टूडेंट्स, ताकि आप सबसे पहले हमारे वीडियो का नोटिफिकेशन पा सकें। जो बेल आइकन स्टूडेंट्स वो ज़रूर दबानी चाहिए और सब्सक्राइब ज़रूर कर लें ताकि आप आगे से आगे सभी सॉल्यूशन पाएँ। और स्टूडेंट हम ट्राई ज़रूर करेंगे कि हम आपके लिए वार्षिक परीक्षा के पेपर भी जल्द से जल्द लेकर आएँ, ताकि आपकी एग्ज़ाम से रिलेटेड तैयारी आप पहले से ही स्टार्ट कर पाएँ और उन्नति पाएँ। तो स्टूडेंट्स आपको फिर बता देता हूँ, हमने इंग्लिश की पूरी कार्यपत्रक सॉल्व कर ली है। आपकी इंग्लिश की वर्कबुक, रेमेडियल वर्कबुक के सारे सॉल्यूशन हो चुके हैं, तिरसठ तक नहीं देखे हैं, ज़रूर देखें और उसको पूरा सॉल्व करके एक बार रख दें। धन्यवाद।